गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम पढ़ेंगे अध्याय दो का दो दशमलव तीन, संतुलित आहार। तो संतुलित आहार हम किसे कहेंगे? देखिए, आहार जो हम जो हम रोज़ खाते हैं, उसे हम आहार कहते हैं। पूरे दिन में आपने जो भी खाया क्या क्या खाया आज ज़रा सोचो, कल क्या खाया है? आज तो अभी आपने खाना स्टार्ट किया होगा, कईयों ने खाया भी नहीं होगा। तो आप मुझे बताओ कि अभी तक आपने क्या आ, कल के दिन में क्या क्या खाया? तो जो भी सवेरे से शाम तक आपने खाया है उसे हम कहते हैं आहार, ठीक है। अब आपको पता है हम भोजन जो करते हैं उसमें क्या होते हैं? पोषक। पांच तरह के पोषक पढ़े हमने, तो वो हमारे शरीर को चाहिए होते हैं, पांचों के पांचों चाहिए होते हैं। कौन कौन से? कार्बोहाइड्रेट, फैट जिसको वसा कहा है, प्रोटीन, ठीक है, विटामिन और पांचवा मिनरल्स यानी खनिज लवण लिखा है यहाँ पे, ठीक है। तो ये सभी चाहिए हमारे भोजन में। तो हमें पूरा दिन अलग-अलग भोजन खाना पड़ता है ताकि ये सारे पदार्थ हमें उचित मात्रा में मिल सकें, ठीक है। तो हमें भोजन ऐसा करना चाहिए जिसमें ये सारे तत्व पूरे दिन में हमें मिल जाने चाहिए। ध्यान रहे, ये सारे पोषक हमें मिल जाने चाहिए। तो जिस भोजन में हमें ये पूरे सारे पोषक सुबह से शाम तक मिल जाएं, ऐसा भोजन हमें करना चाहिए। और ऐसे भोजन में साथ में और क्या होना चाहिए? रुक्षांश और जल भी उचित मात्रा में होना चाहिए, ठीक है। तो पोषक तत्व ना तो अधिक हों और ना कम, ये भी ध्यान रहे। बहुत ज़्यादा भी नहीं कोई चीज़, प्रोटीन वाली चीज़ बहुत ही ज़्यादा खा ली, खैर आप बच्चों को तो ज़रूरत है, फैट वाली चीज़ ज़्यादा ही खा ली वो भी ठीक नहीं है, ठीक है। और ना ही कम होनी चाहिए, क्योंकि कम हो गई तो भी कमियां रह जाएंगी शरीर के अंदर। तो सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में होने चाहिए हमारे पूरे दिन के भोजन में। और रुक्षांश यानी फ्रूट्स वगैरह, सलाद वगैरह भी, और पानी भी खूब पीना है। तो ये सारी चीज़ें आपको उचित मात्रा में जिस भोजन में मिल जाएं पूरे दिन में, उस आहार को क्या कहेंगे हम? संतुलित आहार। समझ गए? यहाँ तक अच्छे से समझो इसको, ठीक है। तो अब आप देखेंगे कि जो संतुलित आहार है विभिन्न वर्ग के लोगों के लिए उसकी आवश्यकता अलग-अलग होती है। जैसे बच्चों को ग्रोथ ज़्यादा करनी है तो उनमें प्रोटीन जो है वो ज़्यादा होनी चाहिए। जो बूढ़े हो रहे हैं उनके भोजन में सारी चीज़ें कम मात्रा में होनी चाहिए, क्योंकि उनकी बॉडी के अंदर अभी एक्टिविटीज़ कम हो चुकी होती हैं, ना वो ज़्यादा काम कर पाते हैं। तो उसमें प्रोटीन अमाउंट तो कम होना ही चाहिए, बाकी चीज़ें भी उचित मात्रा में होनी चाहिए। और जो बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करते हैं उनको भी प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट उचित मात्रा में चाहिए, ठीक है। फैट जो है वो कम मात्रा, मोटे लोगों को फैट तो बहुत कम यूज़ करना चाहिए, ठीक है। तो निर्भर करता है कि वो लोग किस तरह के हैं, किस तरह के कार्य करते हैं, उनके आधार पे उनका विभिन्न प्रकार का जो आहार है वो होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए, आपको बोला है कि आपने एक चार्ट तैयार करना है, पूरे प्रतिदिन जो आप भोजन करते हैं उसकी जांच करनी है कि उसमें पोषक तत्व उपलब्ध हैं या नहीं। ये कुछ यहाँ पर दे रखे हैं हल्के फुल्के पदार्थ जिनमें लगभग सारी चीज़ें हमें मिल जाती हैं, ठीक है। तो कह सकते हैं कि थोड़ा सा खर्च करके भी संतुलित आहार खाया जा सकता है। ऐसा नहीं कि बहुत महंगा भोजन, बहुत ही ज़्यादा खर्च करके जो भोजन मिल रहा है उसी को संतुलित आहार कहेंगे। ये देखिए, हल्का फुल्का सस्ता भोजन खाकर भी संतुलित आहार के फ़ायदे लिए जा सकते हैं। तो बच्चों, अब बात करेंगे हम भोजन को पकाने से क्या होता है, ठीक है। तो पकाने पर ये पहले इसको पढ़ो, पहेली क्या कह रही है कि क्या जंतुओं को भी सभी अवयवों की ज़रूरत होती है, उन्हें भी संतुलित आहार की ज़रूरत होती है? बिल्कुल, उनको भी होती है। तो पकाने से अब क्या कहा है, जब हम भोजन को पकाते हैं तो वो आसानी से पच जाता है, इसलिए हम पकाते हैं और स्वाद भी बढ़ जाता है उसका। लेकिन एक बात और है कि जो पोषक हैं वो कुछ मात्रा में उसमें नष्ट हो जाते हैं पकाने से। इसलिए क्या कहा जाता है कि जो भोजन आप कर रहे हो उसमें फ्रूट्स और कच्ची सब्जियां ज़्यादा होनी चाहिए, सलाद ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि पकाने से बहुत सारी चीज़ों चीज़ों के जो पोषक तत्व हैं वो नष्ट हो जाते हैं, ठीक है। इसलिए जितना भोजन आप पका हुआ खा रहे हैं उतना या उससे ज़्यादा हमें ऐसा भोजन करना चाहिए जो सलाद के रूप में हो। और एक और बात कि जो हम छिलके निकालते हैं उसमें भी और उसके बाद उनको धोते हैं सब्जियों को छिलके निकाल कर, उससे भी बहुत इम्पोर्टेंट जो विटामिन हैं और खनिज लवण हैं वो नष्ट हो जाते हैं। चावल और दालों को बार बार अगर धोएंगे तो भी विटामिन और खनिज लवण नष्ट हो जाते हैं। इसके अलावा सबसे इम्पोर्टेंट कि जो भोजन पकाने के लिए अगर हम जल का उपयोग कर रहे हैं, जैसे दालें हैं ना उसमें पानी डालते हैं, चावल है उसमें पानी डालते हैं, तो जब पकाने के बाद वो पानी फेंकना नहीं है। कई बार ज़्यादा पानी हो गया तो उसको फेंक दिया, ऐसा नहीं करना है, क्योंकि जब हम पानी में भोजन को पका रहे हैं तो उसमें प्रोटीन उस पानी में आ चुकी हैं, खनिज लवण उस पानी में आ चुके हैं। अगर उस पानी को हम फेंक देंगे तो बहुत ही लाभदायक प्रोटीन जो हैं और खनिज लवण जो हैं वो उस पानी के साथ चले जाएंगे। इसलिए बच्चों को आपने सुना होगा डॉक्टर को बोलते हुए कि बच्चों को दाल का पानी, चावल का पानी देना चाहिए, ठीक है, क्योंकि उसमें प्रोटीन और खनिज लवण होते हैं, वो बहुत आवश्यक होते हैं, तो छोटे बच्चों को दिए जाते हैं, ठीक है। हमें भी लेना चाहिए, वो पानी फेंकना नहीं चाहिए, ठीक है। एक और इम्पोर्टेंट जो आपको याद रखना है, प्रश्न भी पूछा जाता है जिस पे कि पकाने पर विटामिन सी आसानी से गर्मी से नष्ट हो जाती है, ये लाइन याद रखनी है अब आपने ध्यान से, बिल्कुल अच्छे से समझना है। कौन सी विटामिन गर्मी से नष्ट हो जाती है, पकाने से गर्मी से नष्ट हो जाती है, वो है विटामिन सी, ठीक है। क्या यह उचित नहीं होगा कि हम आहार में फल तथा कच्ची सब्जियों को सम्मिलित करें? इसीलिए जो खट्टे पदार्थ हैं, फ्रूट्स वगैरह हैं, उनको तो ज़रूर आपको कच्चा ही खाना चाहिए, ठीक है।
अब आप यहाँ पर बूझो एक बात कह रहा है कि जब कार्बोहाइड्रेट की अपेक्षा वसा में, वसायुक्त भोजन में ज़्यादा ऊर्जा है, क्यों ना मैं वसायुक्त भोजन ही खाऊं? मैं समोसे, पूरी, मलाई ऐसे तले हुए वसायुक्त भोजन ही खाऊं तो क्या ठीक नहीं रहेगा? उससे तो ज़्यादा एनर्जी मिलेगी मुझे। लेकिन हमने पहले ही बात की थी कि वसा के अंदर क्या है, एनर्जी ज़्यादा है, लेकिन वो एनर्जी मिलने में समय ज़्यादा लगता है, वो बॉडी में स्टोर होता रहता है, जिससे क्या होगा, मोटापा हो जाएगा। तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है कि हम ऐसे भोजन करें जिसमें वसा ज़्यादा हो। तो वसायुक्त भोजन कम करना चाहिए, क्योंकि यह मोटापे का कारण बनता है, क्योंकि वसा हमारे शरीर में पचने में, ऊर्जा में टूटने में बहुत ज़्यादा समय लगाती है, ठीक है। तो आज ऐसा तो नहीं कि आज वसायुक्त भोजन खाया तो वह अगले दिन भोजन करोगे, दोबारा करोगे। सुबह दोपहर शाम को शाम को अगर आप यही भोजन खाते रहें वसायुक्त तो फिर मोटापा ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ तक अच्छे से समझो, कोई बात समझ नहीं आई है तो आप तो पूछ लो, ठीक है।